बहुत सारे लड़के मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करके बताते हैं कि भाई एक लड़की कितने टाइम से मेरे साथ बात करी है, लेकिन जब मैं उसको प्रपोज़ करता हूँ तो लड़की हर बार मुझे मना कर देती। वो मेरे बारे में सब कुछ जानती है कि मैं उसे बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, मैं उसे प्यार करता हूँ, मेरी एक एक फीलिंग के बारे में वो जानती है। फिर भी जब मैं उसे प्रपोज़ करता हूँ तो वो मुझे मना कर देती है और तरह तरह के बहाने देती है कि मैं अपने फैमिली वालों को चीट करना नहीं चाहते, हम दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। इवन मुझे वो I love you बोलती एज अ फ्रेंड। देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि लड़की अगर तुम्हारे साथ कई समय से बात करी, it means कि वो तुम्हारे साथ इंटरेस्टिंग है और यहाँ पे सारी संभावना होती है कि उसकी ना को हाँ में हम बदल सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पूरी तरह से गाइड करूंगा, कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि साइकोलॉजिकली आप कैसे उस लड़की की ना को हाँ में बदल सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको छोटी सी एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप रिलेशन के बारे में और लव के बारे में सब कुछ जानना चाहते हो, सब कुछ सीखना चाहते हो। अगर लड़की तुम्हारे साथ बहुत समय से बात करी है और बार बार आपके प्रपोजल को रिजेक्ट करती है, फिर भी वो आपके साथ लगी तो रहती है, तो उसकी ना को हाँ में कैसे बदले? देखो, सबसे पहले तुम्हें ये समझना होता है कि लड़की के लिए ये ना और हाँ का एक खेल है और तुम इसमें फंसते हो, तुम यहाँ पे तड़प रहे होते हो, तुम्हारी हालत बहुत ख़राब होती है कि यार इस लड़की के साथ मैं हूँ, वो मेरे से बात करी, हर बात को समझ रही है, फीलिंग उसको पता है, फिर भी वो ना क्यों बोल रही थी। तुम यहाँ पे कंफ्यूज हो कि उसके मन में मेरे लिए कुछ है या नहीं है। कि तुम्हें कभी कभी लगता है कि यार वो केयर करती है, तुम्हें कभी कभी लगता है कि हाँ वो मेरे साथ बहुत ही अटैच है, लेकिन जब प्रपोज करते तो बातें ही बदल जाती है। तो ये क्या है? तो ये हाँ और ना का लड़की के लिए खेल है। इस बात को समझो अच्छी तरह से, हाँ और ना का खेल उसके लिए होता क्या है। देखो, उसको पता है कि एक बंदा है जो मेरे सामने है, वो मेरी बड़ी फिक्र करता है, मेरे लिए तड़पता है, वो मेरा आशिक है, मेरा दीवाना है। तो वो देखकर वो खुश हो रही है कि कैसे तुम उसको पाने के लिए उसके सामने रूठ जाते हो, रोने जैसे हो जाते हो, तुम उसके लिए कितने बेकरार हो। अगर वो हाँ बोल देती तो उसका जो सारा का सारा मज़ा है ना वो किरकिरा हो जाएगा, क्योंकि उसको सामने हर रोज़ देखने को मिलता है कि कोई कैसे मेरे लिए तड़प रहा है। इसलिए वो बार बार तुम्हें मना कर रही है। उसको पता है कि जैसे वो तुम्हें मना करेगी तुम उसके लिए और पागल होगे, तुम उसके लिए और दीवाने होगे, तुम उसे पाने के लिए और कोशिशें करोगे, तुम उसे इम्प्रेस करने के लिए और ताकत लगाओगे, तुम उसके लिए पहले से ज़्यादा और पहले से ज़्यादा और कोशिशें करते ही रहोगे। तो लड़की इस हाँ और ना का मज़ा लेना चाहती है, वो चाहती है कि तुम उसको पाने के लिए कुछ और ज़्यादा ट्राई करो। लड़के को पता है कि जैसे वो तुम्हें ना बोलेगी आपकी नज़रों में उसकी वैल्यू और बढ़ जाएगी, क्योंकि वो जानती है कि अगर वो आसानी से पट जाएगी तो उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहेगी, इसलिए खुद की वो प्राइस को हाई कर रही है। दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल गेम लड़की आपके साथ खेल रही है, जिसको आपको समझना होगा कि जब आपको कुछ भी मुफ्त में मिलता है तो आप उसके पैसे देना पसंद नहीं करते। जब तक आपको वो चीज़, वो सर्विस मुफ्त में मिलेगी, आप उसके लिए पैसे देना पसंद कभी भी नहीं करोगे, कोई भी इंसान नहीं करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप लड़की को बॉयफ्रेंड वाली जो सर्विस है एज अ फ्रेंड बन के दे रहे हो, हो तुम उसके फ्रेंड, लेकिन सारी तुम्हारी जो सर्विस है ना वो तुम बॉयफ्रेंड वाली दे रही हो। तो लड़की के लिए तो यही हुआ ना कि बिना बॉयफ्रेंड के बॉयफ्रेंड वाले ट्रीटमेंट उनको मिल रही है, तो वो आपको बॉयफ्रेंड क्यों बनाए। जैसे कि वो जानती है कि तुम उसे प्यार करते हो, तुम उसे टाइम देते हो, तुम उसकी केयर करते हो, सब कुछ एज ए बॉयफ्रेंड की तरह तुम उनके सामने रिएक्ट करते हो। और लड़की को तो कुछ करना ही नहीं है, फ्रेंड की तरह बड़ी खुशी खुशी से आपके प्यार को, आपकी तड़प को वो देखकर खुश हो रही है। मैं आपको समझाता हूँ कि जब जियो वाले मुफ्त में आपको डेटा दे रहे थे, तब वो अगर आपको बार बार बोलते हैं कि भाई अभी तो हम मुफ्त में दे रहे हैं, लेकिन तुम हमारा जो प्लान है इतने पैसे खर्च करके, इतने पैसे रिचार्ज करके अभी से करवा लो, तो हम करवाते नहीं थे। जैसे उसने मुफ्त में देना बंद कर दिया, उसके बाद सारे लोग जो मुफ्त में यूज़ कर रहे थे वो रिचार्ज पैसे देकर करते हैं कि नहीं करते? आप इस बात को मानते हैं? करते हैं। क्यों? क्योंकि पहले उसने हमें मुफ्त में दिया, फिर उसके बाद जब उसने बंद कर दिया तो हमें उसकी आदत लग गई। इस चीज़ का आपको उनके ऊपर उल्टा गेम करना है, तभी ये आपका काम करेगा, क्योंकि जियो का सक्सेसफुल हुआ तो आपका भी होगा। अब तीसरी चीज़ बहुत ही ध्यान से आराम से सुनो, क्योंकि यहाँ पे तुम गड़बड़ करते हो। अब जैसे लड़की तुम्हें बार बार रिजेक्ट करती है तो तुम क्या करते हो, उसके ऊपर चिल्लाने लगते हो। कई बार तुम उसके साथ बात करना बंद कर देते हो, ब्लॉक कर देते हो, क्योंकि यार तुम मेरी फीलिंग नहीं समझ रही, मैं बहुत हर्ट हो रहा हूँ, ये वो, तुम मुझे कई बार रिजेक्ट करती हो, ना बोलती हो हमेशा। तो हम ऐसे उनके सामने झगड़ने लगते हो, हम उनके सामने आर्ग्यूमेंट करते हैं और जो माहौल होता है वो ख़राब हो जाता है। नहीं, आपको माहौल ख़राब नहीं करना है, आपको माहौल बनाना है, क्योंकि उन्हीं की गेम से उन्हीं को पटाना है। ओके, अब लड़की ने आपको मना कर दिया, आपको क्या है कि उसके सामने उनके सामने बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करना। उनको क्या चाहिए कि आप उनके सामने रोमांटिक बातें करो, उनको बहुत ज़्यादा टाइम दो, उसकी केयर करो, तो जैसा वो चाहती है ये जो पार्टनर वो आपसे वो बॉयफ्रेंड वाली सर्विस लेना चाहती हो, तो अभी के लिए उनको सब कुछ दो। उनको ऐसा लगना चाहिए कि आप उनसे खुश हो। अब आप उनको रिजेक्ट वाली बात नहीं कहोगे, फिर से प्रपोज नहीं करोगे, या उन्होंने जो मना किया उसके लिए उनको ब्लेम नहीं कहोगे, या ये भी नहीं कहोगे कि तुम उनसे हर्ट हो रहे हो। ठीक है, आप उनसे खुश हो, एज ए फ्रेंड खुश हो, उनको जो भी चाहे वो उनको दो, यानी कि वो जो सुनना चाहती है, जो तुम्हारा टाइम चाहती है, वो सब कुछ फ़ोन पे उसको दो। यानी कि लड़की तुमसे पूरी तरह से खुश होनी चाहिए, उसको शिकायत करने का कोई भी मौका नहीं मिलना चाहिए। और इस समय में तुमसे जितना भी इम्प्रेस होता है, तुम जितना भी उनके साथ अच्छा व्यवहार कर सकते हो, वो व्यवहार अच्छा उनके साथ अभी करो। तो इसमें चेंज ये है कि तुम बार बार जो उसे प्रपोज करते थे और वो रिजेक्ट करती थी, उसके बाद तुम उसके सामने चिल्लाते थे, नाराज़ होने के दिखावा करते थे, वो तुम अब नहीं कर रहे हो, ना तुम उसे प्रपोज कर रहे हो, ना उसके सामने नाराज़ होने का कोई दिखावा कर रहे हो। तो ये एक बड़ा चेंज है। तो लड़की तो ज़्यादा खुश हो जाएगी कि जो मिलना था वो तो मिल ही रहा है, अब ऊपर से ये मेरे ऊपर गुस्सा भी नहीं करता, नाराज़ भी नहीं होता। जब तुम्हें लगे कि अब लड़की तुम्हारे से बहुत ज़्यादा खुश है, क्योंकि तुम इतना तो उसे दे ही रहे हो जो उसको चाहिए, तो 20 दिन 30 दिन तक ये करो, फुली वो तुमसे खुश होनी चाहिए। अब चौथी चीज़, उसको भी आपको बहुत ही आसानी से समझनी है और ये खास ध्यान रखें कि आपको धीरे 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 से करना है, अचानक से नहीं करना है। आपको लड़की को ये दिखाना है कि धीरे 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 लड़की के ऊपर जो आपका इंटरेस्ट है वो कम होता जा रहा है। और इंटरेस्ट आप ये दिखा सकते हो कि आप बातें कम करते हैं, उनसे आप रिप्लाई कम देते हो, उनकी तारीफ़ कम करते हो, उनके सामने रोमांटिक बातें कम करते हो। तो धीरे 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 इन चीज़ों को आपको शो करना है कि आपका इंटरेस्ट अब ख़त्म हो रहा है, या उनको ये भी शो करना है कि आपका इंटरेस्ट है, जो मेन इंटरेस्ट है आपका, वो आपके काम में, आपकी पढ़ाई में या आपकी लाइफ की किसी और चीज़ में ज़्यादा हो रहा है। तो लड़की के लिए यहाँ पे कंपटीशन होता है कि पहले जो लड़का हमेशा मेरा ज़्यादा टाइम देता था, मेरे लिए इतना तड़पता था, वो मेरे बिना जी नहीं सकता था, मेरे से बात किए बिना रह नहीं पाता था, वो लड़का अब मुझे कम टाइम दे रहा है और अपनी लाइफ की किसी और चीज़ में ज़्यादा टाइम दे रहा है। तो लड़की के लिए तो एक चैलेंज है, यहाँ पे उनके लिए कॉम्पिटिशन है। तो लड़की अंदर से तड़प जाए, क्योंकि अब लड़की को भी आदत लग गई आपसे बात करने की। मुफ्त में जो वो सर्विस ले रही थी उसको भी बड़ा अच्छा लगता है जब आप उसकी केयर करते थे, तब उसको लगता है कि अब वो बंद हो रहा है। और बहुत सारी लड़कियां ना इंस्टाग्राम पे मुझे भी ये बताती कि पहले मेरा बॉयफ्रेंड बहुत प्यार करता था, टाइम देता था, भाव देता था, लेकिन अब वो ऐसा नहीं कर रहा है, तो वो मुझे वापस से चाहिए। तो तुम्हारे लिए बड़ा आसान हो जाएगा कि तुमने उसको अपनी लत लगा दी, उसके बाद तुम धीरे धीरे उससे खस रहे हो। तो लड़की देख नहीं पाएगी कि इस लड़के का इंटरेस्ट अब ख़त्म हो रहा है। तो लड़की चाहती है कि तुम्हारा इंटरेस्ट बना रहे, वो तुम्हें खोना नहीं चाहती। तो इस मौके को वो हमेशा के लिए ना गवा दे, इसलिए लड़की ट्राई करती है इस लड़के को पकड़ा जाए, तो वापस से तुम्हारे क्लोज आएगी, बहुत नज़दीक आएगी और तुम्हें एक चांस देगी कि तुम वापस से उसको प्रपोज़ करो और वो लड़की तुम्हें हाँ बोलने के लिए तैयार ही होती। कई बार तो ऐसी सिचुएशन में तुम उनके सामने हालात पैदा कर सकते हो, तो लड़की तुम्हें सामने से I love you बोलेगी या सामने से प्रपोज़ करेगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, इसके बारे में कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करें और वीडियो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.
మీకు ఈ వీడియో నచ్చినట్టయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. రెగ్యులర్ నోటిఫికేషన్స్ కోసం బెల్ బటన్ని ప్రెస్ చేయండి.